नमस्कार, मैं डॉक्टर मनोज श्रीवास्तव, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ से। आज हम बात करते हैं जनसंपर्क की। जनसंपर्क, जैसा कि इसके शब्द से ही पता चल रहा है कि जन और संपर्क, इन दो शब्दों के योग से मिलकर के जनसंपर्क शब्द बना हुआ है। किसी भी संस्था और उससे संबंधित लोगों के मध्य संचार की प्रक्रिया को जारी रखना ही जनसंपर्क कहलाता है। अगर हम जनसंपर्क का विश्लेषण करें तो ये सामने आता है कि जनसंपर्क एक नियोजित प्रयास है। बिना एक प्लानिंग के हम अगर जनसंपर्क करते हैं तो हमारा जनसंपर्क सफल नहीं होता है। किसी भी संस्थान और उसके लक्षित समूह के बीच संबंध स्थापित करना जनसंपर्क का काम है। जनता की भावनाओं और मतों का विश्लेषण करना, साथ ही साथ यह भी सुनिश्चित करना कि संस्थान की नीतियां, कार्यक्रम, योजनाएं उसके जन के लिए अनुकूल हैं या प्रतिकूल हैं। यदि कोई ऐसी नीति संस्थान बना देता है जो उससे जुड़े हुए लोगों के लिए हानि पहुंचा सकती हैं, तो वहां पर जनसंपर्क कर्मी जो है वो इसकी सूचना या इसकी जानकारी अपने संस्थान को देता है कि ऐसा होने से संस्थान की छवि को धक्का लग सकता है। संप्रेषण संबंधी कार्यक्रम जितने भी होते हैं किसी भी संस्थान के, उसको क्रियान्वित करना जनसंपर्क का काम आता है और लक्ष्य समूह से संवाद बनाए रखना भी जनसंपर्क का एक प्रमुख कार्य है। जनसंपर्क के उद्देश्यों की अगर हम चर्चा करते हैं तो ध्यानाकर्षण करना, लोगों का ध्यान अपनी ओर किस प्रकार आकर्षित किया जाए, ये काम जनसंपर्क का है। लोगों का विश्वास अर्जित करना, आपकी संस्था से कोई व्यक्ति तभी जुड़ेगा जब उसके प्रति, आपकी संस्था के प्रति उसके मन में कोई विश्वास होगा, कोई सम्मान होगा। और इसी तरीके से संस्था और उसके, उससे जुड़े हुए लोगों के बीच के संबंध को और आपसी समझ को विकसित करना जनसंपर्क का उद्देश्य है। जनसंपर्क का प्रमुख उद्देश्य किसी भी व्यक्ति, संस्था या संस्थान की सकारात्मक छवि का निर्माण करना है। जनसंपर्क ऐसा संपर्क होता है कि हम जिसके लिए भी संपर्क कर रहे हैं उसकी पॉजिटिव इमेज, इमेज को किस प्रकार से बनाया जाए। अगर हम जनसंपर्क के तत्व की चर्चा करते हैं, तत्वों की बात करते हैं, तो जनसंपर्क में सबसे प्रमुख है जन। जन, यहाँ पर जन से मतलब ए, पूरी जनता से नहीं है, क्योंकि पूरी जनता किसी से भी जुड़ी हुई नहीं हो सकती है, ना ही जनता, पूरी जनता एक साथ कोई कार्य करती है। तो ज, कुछ विशेष लोग होते हैं जो किसी पर्टिकुलर संस्था से या संस्थान से या लोगों से जुड़े हुए होते हैं। तो हमें उस लक्षित समूह को पहचानना है कि जो हमारी संस्था के प्रति उत्तर से जुड़ा हुआ हो सकता है। दूसरा, उस लक्षित समूह से किस प्रकार से, किस तरीके से संदेशों का आदान प्रदान किया जाए, ये डिपेंड करता है कि संदेश हमारा कैसा है। प्रभावी संदेश के लिए, प्रभावी संदेश को प्रभावी बनाने के लिए हमें उसके उसके लिए उचित माध्यम का चुनाव करना पड़ता है और जो माध्यम होता है उसी के हिसाब से संदेश की रचना करनी पड़ती है। और चौथा तत्व आता है जनसंपर्क कर्मी, जो इन सब बातों की देखरेख करता है या इन सब बातों के प्रति उत्तरदायी होता है। अगर हम देखते हैं जनसंपर्क कर्मी को क्या कार्य आने चाहिए, उसे जनसंपर्क के कार्य क्या-क्या होते हैं, तो लेखन, संपादन, प्रकाशन, इन तीनों को अगर हम देखते हैं तो एक अच्छे जनसंपर्क कर्मी को लेखन की कला में निपुण होना चाहिए। उसे लेख, संपादकीय, उसे फीचर इत्यादि सभी चीज़ें आनी चाहिए। इसी तरीके से उसको संपादन का भी ज्ञान होना चाहिए और प्रकाशन की जानकारी पूरी उसको होनी चाहिए कि किस प्रकार से किसी पत्रिका का, गृह पत्रिका का, समाचार पत्र का किस प्रकार से प्रकाशन किया जा सकता है। इसी तरीके से विज्ञापन निर्माण की प्रक्रिया को भी जानकारी उसको होनी चाहिए। रेडियो और टेलीविज़न के कार्यक्रमों के निर्माण की जानकारी उसको होनी चाहिए। एक प्रदर्शनी का आयोजन किस प्रकार किया जाता है, प्रेस के लिए टूर का आयोजन करना, विधायिका और सरकार से संपर्क भी स्थापित करने का कार्य जनसंपर्क का होता है, क्योंकि जो विधायिका है उसको कानून बनाने का अधिकार होता है, सरकार उन कानूनों को लागू कराती तो जन ऐसी अपने संस्थान की नीतियाँ, कार्यक्रम, उनकी जानकारी वहाँ तक पहुँचाना और वहाँ पर क्या हो रहा है, सरकार के स्तर से या विधायिका के स्तर पर क्या चीज़ें घट रही हैं, उनकी जानकारी अपने संस्थान को देना भी जनसंपर्क का कार्य है। गृह पत्रिका को प्रकाशित करना, उपभोक्ताओं और संस्था के मध्य समन्वय बनाने का कार्य भी जनसंपर्क का है और लोगों की जिज्ञासाएं को शांत कराने का कार्य भी जनसंपर्क की श्रेणी में ही आता है। और इसके अतिरिक्त सामुदायिक कार्य कराना, कुछ समाज कल्याण के कार्यक्रमों को आयोजित करना जनसंपर्क कर्मी के लिए आवश्यक होता है, क्योंकि इससे लोग उससे जुड़ते हैं। अगर हम बात करते हैं जनसंपर्क अभियान के लिए योजना किस प्रकार से बनाई जाए, तो सर्वप्रथम तथ्यों को ज्ञात करना होगा और तथ्यों को ज्ञात करने के लिए हमें शोध का कार्य करना होगा। उससे संबंधित जो भी समस्या हैं उन आंकड़ों को इकट्ठा करना पड़ेगा और उसके आधार पर हम योजना बनाएंगे। उस योजना को बनाने के बाद में उसका क्रियान्वयन किस प्रकार से किया जाए ये देखना होगा। और योजना जो भी बनाई जाए वो अपने लक्षित समूह को ध्यान में रख करके ही बनानी होगी और ऐसी योजना हो कि जो हमारे लक्षित समूह, जो हमारे जन हैं, जो हमारे लोग हैं, जो हमसे जुड़े हुए हैं, वो तो हमसे जुड़े रहें, वरन जो नए लोग हैं वो भी हमसे जुड़ें। और इस प्रकार से योजना को बना करके उसका क्रियान्वयन करना होगा और उसके बाद उसका इवेल्युएशन करना होगा, उसका मूल्यांकन करना होगा। अब योजना की अगर हम प्रक्रिया की बात करते हैं तो स्थितियाँ क्या हैं, परिस्थितियाँ क्या हैं, उनको विश्लेषण करना, उसके लिए लक्ष्यों को निर्धारित करना और लक्षित समूह की पहचान करना। जनसंपर्क कर्मी के लिए सबसे प्रमुख बात है लक्षित समूह की पहचान करना। अगर हमने अपने लक्षित समूह की पहचान नहीं की है, लक्षित समूह को जोड़ करके नहीं रखा है, तो वहाँ पर स्थिति गड़बड़ हो सकती है, लोग हमसे दूर जा सकते हैं, हमारी संस्था की छवि जो है उसको नुकसान हो सकता है। अब आता जनसंपर्क अभियान के लिए मीडिया का चयन करना। सबसे जनसंपर्क कर्मी के लिए मीडिया चयन करना बहुत अधिक दुष्कर कार्य होता, होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है, क्योंकि अगर हमने गलत मीडिया या मीडिया का चयन सही नहीं किया तो हमारा संदेश हमारे लक्षित समूह तक पहुँच नहीं सकता। ऐसा क्षेत्र सपोज मान लीजिए कि हमें किसी ग्रामीण अंचल में अपना संदेश पहुंचाना है और वहां हमने अंग्रेजी के समाचार पत्र का चयन कर लिया, तो हमारा पाठक जो है, जो हमारा लक्षित समूह है, वो उस संदेश को पढ़ ही नहीं सकता, उसको उसकी समझ ही नहीं है। या इस तरीके से हमने किसी पत्रिका को दे दी, पत्रिका में उस संदेश को छपवा दिया या पत्रिका के माध्यम से उस संदेश का संप्रेषण कराया जिसकी पहुंच केवल शहर तक ही सीमित है, तो वहां तक वो बात भी नहीं पहुंच पाएगी। अतः इसलिए अगर हम देखते हैं कि ग्रामीण अंचल में अगर हमें अपनी बात पहुंचानी है तो हमें हमारे लिए रेडियो जो है वो एक बहुत अच्छा माध्यम रहेगा। और रेडियो जो होगा वो गांव में सुना जाता है, किसान अपने खेतों पर भी ले जाता है और अब एफएम या कम्युनिटी रेडियो ने इस बात को और ज़्यादा आसानी प्रदान कर दी है। इसी तरह के तरीके से टेलीविज़न की अगर हम बात करते हैं तो आज हालांकि दूरदर्शन की पहुंच अभी भी वहां तक है, लेकिन कुछ के, अब केबल नेटवर्क के माध्यम से या डीटीएच के माध्यम से टेलीविज़न की पहुंच गांव-गांव तक हो गई है और वो भी एक माध्यम है। इस प्रकार इसके बाद हम आते हैं बजट की व्यवस्था करना, कि बजट के बिना बिना धन के कुछ भी नहीं हो सकता। इसलिए हमें जो भी योजना है उसके लिए बजट को प्रमुखता देनी पड़ेगी और जो उचित बजट की व्यवस्था करनी पड़ेगी। फिर उसके बाद जो भी अभियान से, जो हमारी जो योजना की प्रक्रिया थी, जो ये अभियान था, उससे जो भी परिणाम प्राप्त हुए हैं उनके लिए हम उनका हमें मूल्यांकन करना पड़ेगा। जनसंपर्क के लिए माध्यम का चुनाव जन के लिए, अगर हम अपने लोगों के लिए, ऐसे लोग जो हमसे जुड़े हुए हैं उनके लिए हम माध्यम का चुनाव करते हैं तो प्रेस अर्थात समाचार पत्र हैं, पत्रिकाएँ हैं, पुस्तकें हैं, इन सब चीज़ों को हम उसमें ले सकते हैं। फिर रेडियो रेडियो में भी अब देखिए एफएम आ गया है, कम्युनिटी रेडियो है, ऑल india रेडियो है, या हमें जो ऐसा रेडियो में भी ऐसे स्टेशन पकड़ने पड़ेंगे जो हमारे जन तक पहुँच सकें। टीवी है, फ़िल्म है, वीडियो है, और इसके साथ साथ प्रदर्शनी का आयोजन करना, सीधे सीधे मेल करना, लोगों को डाक भेजना और होर्डिंग्स आदि का हम प्रयोग कर सकते हैं। अगर हमें प्रेस वालों से बात संबंध स्थापित करना है तो उसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि हम प्रेस कॉन्फ्रेंस का का आयोजन करें, उन्हें प्रेस विज्ञप्ति भिजवाएँ या प्रेस कर्मियों के लिए अपने कंपनी के टूर की व्यवस्था कराएँ, कंपनी के वरिष्ठ पदाधिकारी का साक्षात्कार करा दें। और अगर हमें कर्मियों के लिए, जैसे मैं बताना भूल गया कि जनसंपर्क में जन दो प्रकार के होते हैं, एक आंतरिक जन और एक बाह्य जन। तो जो कर्मी होते हैं, जो उस संस्था के से जुड़े हुए जो लोग होते हैं, जो उसके कर्मचारी होते हैं, वो आंतरिक जन में आते हैं। अगर अपने आंतरिक जनों की हम बात करते हैं तो उनके लिए हम गृह पत्रिका है, होल्डर्स हैं, सूचना पट है, भाषण है, और उनके कल्याण के लिए, उनके लाभ के लिए कई तरीके की योजनाएँ हम चला सकते हैं। इसी प्रकार से विधायिका और सरकार की अगर हम बात करते हैं तो प्रेस है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, नव माध्यम है, सीधे डाक की व्यवस्था है, व्यक्तिगत संबंध भी इसमें काम आते हैं। शेयर धारकों की अगर हम बात करते हैं तो वार्षिक रिपोर्ट है, डाक है, पोस्टर है, प्रदर्शनी है, ये सब चीज़ें काम में आती हैं। और समुदाय के लिए अगर हम किसी कम्युनिटी की बात करते हैं तो उसके लिए प्रेस फिर आ जाता है, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम है, डोनेशन कैंप है, राहत शिविर है, इस प्रकार से कई शिविरों का आयोजन किया जा सकता है। और अगर उपभोक्ताओं की बात करते हैं तो विज्ञापन है, व्यक्तिगत संबंध है, गृह पत्रिका, वार्षिक रिपोर्ट आदि माध्यम जो हैं वो लोगों से जुड़ने का काम कर सकते हैं, हम अपनी बात वहाँ तक पहुँचा सकते हैं। तो जनसंपर्क के लिए अगर हम चर्चा करते हैं, निष्कर्ष पर आते हैं, तो जनसंपर्क का प्रमुख काम है संस्था, संस्थान या किसी व्यक्ति की छवि का, सकारात्मक छवि का निर्माण करना, और उसमें अहम भूमिका होती है जन माध्यमों की। तो माध्यम का चुनाव प्रमुख होता है। माध्यम का चुनाव में हमें सावधानी बरतनी चाहिए और किसी भी संस्था, संस्थान या व्यक्ति की सकारात्मक छवि के लिए प्रयास करते रहना चाहिए अगर हम एक अच्छे जनसंपर्क कर्मी बनना चाहते हैं। धन्यवाद।